ip university के application form first of February यानी कि आज की डेट में रिलीज होने जा रहे हैं। इससे पहले हम एप्लीकेशन फॉर्म फिल करें, हमें ये जानना जरूरी है कि हमारे पास कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट डेट्स है जिनको हमें मिस नहीं करना है, तो वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि एक एक डेट आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या स्टूडेंट होता है कि विद इन द टाइम लाइन अपनी चीज़ें नहीं पूरी कर पाता और एडमिशन प्रोसेस से आउट हो जाता है। तो अगर आप ip university में एडमिशन के लिए अप्लाई करने वाले हो तो जो इंपॉर्टेंट डेट्स अभी हम डिस्कस करेंगे आपको उनको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। ip university ने अपना ब्रोशर कल ही रिलीज करा है, जिसके अंदर इन्होंने अपनी इंपॉर्टेंट डेट्स भी मेंशन करी है। इवन counselling प्रोसेस के बारे में भी इन्होंने बहुत कुछ बताया अपने ब्रोशर के अंदर। तो देखिए जो डेट्स होती है ना, ये आप लोगों की टेंटेटिव होती है। टेंटेटिव का मतलब होता है कि भाई इसके अंदर ऊपर नीचे चेंजेस करे जा सकते हैं। जैसे कि अभी आप देख ही रहे होंगे CUET PG के एप्लीकेशन फॉर्म निकले हुए तो वहाँ पे डेट बार बार एक्सटेंड हो रही है। ip university का भी कुछ ऐसा ही है, अभी इन्होंने अपनी जो डेट्स दे दी है, हो सकता है कि भाई एक्सटेंड हो जाए, हो सकता है कि एक्सटेंड ना हो, लेकिन हमें सारी चीज़ें ऑन टाइम करनी है ताकि हमें कोई प्रॉब्लम ना आए। तो देखिए एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ फरवरी को आप लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो रहा है, ठीक है, यानी कि आज, आज एक फरवरी है तो आप लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। आप इस वीडियो को बाद में भी देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको A to Z latest updates मिलती रहे। कल को कोई चेंजेस भी आएगा तो हम आपको उसके टाइम पे बता देंगे। थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक आप लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होने वाला है। जो स्टूडेंट जो, अ, सबमिशन करेंगे उनको पंद्रह सौ रुपये का जो है रजिस्ट्रेशन करना होगा। और कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कुछ क्या बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो एनएलटी के बेसिस पे अप्लाई करेंगे। ये जो रजिस्ट्रेशन का है ना, ये ipu cet वाले स्टूडेंट्स के लिए है। ipu CET in the sense कि जो स्टूडेंट एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो स्टूडेंट अपना इकतीस मार्च तक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे। जो स्टूडेंट एनएलटी के बेसिस पे कर रहे हैं यानी कि CLAT के लिए अप्लाई कर रहे हैं, लॉ, लॉ में एडमिशन ले रहे हैं CLAT के बेसिस पे, एमबीए में अप्लाई कर रहे हैं CAT के बेसिस पे, जेईई मेंस के बेसिस पे बीटेक के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो उन स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे उन्होंने थर्टी ऑफ अप्रैल तक जो है अपना कर रखा है पोर्टल ओपन। तो आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का टाइम थर्टी ऑफ अप्रैल तक मिलने वाला है। पंद्रह सौ रुपये का रजिस्ट्रेशन आप लोगों को भी करना जरूरी है। और ये भी पंद्रह सौ रुपये का रजिस्ट्रेशन होगा जो स्टूडेंट ipu CET का एग्जाम देंगे, like BBA, BCA, BJMC, B.Com honours, जो कोर्सेज है हमारे पास बैचलर्स के, अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के, और इसके अलावा जितने भी एंट्रेंस एग्जाम बेस्ड कोर्सेज हैं सबके लिए पोर्टल इकतीस मार्च तक ओपन होने वाला है। अब इसके आगे हम बात कर लेते हैं भाई आप लोगों का counselling प्रोसेस के बारे में। तो counselling प्रोसेस क्या होता है, जिस टाइम पे आप लोगों को कॉलेजेस का सिलेक्शन करने को मिलता है, ठीक है। counselling क्या कहते हैं हम, जिस टाइम पे आपको कॉलेजेस का सिलेक्शन करने को मिलेगा कि आप किस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो ip university के अंदर, गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में आप किस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, तो वो भी आप लोगों को अप्रैल के अंदर जो है counselling की डेट्स मिल जाएगी। वैसे तो उन्होंने जो मेंशन करा है वो जून के अंदर करा है कि जून में आपकी counselling जो है हम स्टार्ट कर देंगे चार जून के आसपास, तो वो शेड्यूल भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। बट अभी हमें ये देखना है कि भाई हमें रजिस्ट्रेशन किस टाइम पे करना है और किस टाइम रजिस्ट्रेशन जो है हमारी एंड हो रही है। इसके बाद एक हज़ार रुपये की आप लोगों की counselling की रजिस्ट्रेशन होगी, मात्र एक हज़ार रुपये, ठीक है। आप समझिए इस चीज़ को, आप लोग कभी भी अप्लाई करते हैं ip university के अंदर तो यहाँ पे दो बार आप लोगों को फीस पे करनी होती है। पहली फीस होती है आप लोगों की पंद्रह सौ रुपये की, जो कि सबके लिए कंपलसरी, चाहे एनएलटी हो चाहे ipu हो, चाहे मेरिट हो, सबके लिए पंद्रह सौ रुपये भरना जरूरी है। अब जब counselling के बारे में बात करते हैं तो counselling के दौरान भी आप लोगों को एक हज़ार रुपये का दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना होता है और इसके थ्रू आप लोगों को कॉलेजेस में Admission मिलता है। तो ये हो गया आप लोगों के पच्चीस सौ रुपये। अभी तक यहाँ पे आप लोगों के पंद्रह सौ रुपये जो लग रहे हैं वो तीस अप्रैल तक लग रहे हैं, उसके बाद एक हज़ार रुपये और आपको पे करने पड़ेंगे। Then आप लोगों का जो एंट्रेंस एग्जाम है वो होने जा रहा है आप लोगों का सत्ताईस अप्रैल को, ठीक है। सत्ताईस अप्रैल को आप लोगों का जो है एग्जाम स्टार्ट होगा और चौदह मई तक आप लोगों का एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है। कहीं ना कहीं आप देखोगे कि भाई CUET से पहले पहले इसको निपटाया जा रहा है, क्योंकि CUET का जो एग्जाम है वो इलेवन ऑफ मई से स्टार्ट है, ठीक है। अब बहुत सारे स्टूडेंट सोचेंगे कि यार सर हमारा क्या एग्जाम क्लैश हो जाएगा, तो देखिए एग्जाम आप लोगों का कभी भी क्लैश नहीं हो सकता, इसके लिए आप लोगों को जो है टाइम मिल जाता है। मोस्टली जो है IP university इस टाइम पे एग्जाम कंडक्ट करेगी आपका, जिस टाइम पे आपका एग्जाम क्लैश ना कर रहा हो। अगर हुआ तो भाई उसके लिए भी कहीं ना कहीं ना आप लोगों को रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा। Registration for CUET qualified candidate for academic आप लोगों को भी मौका मिलेगा। जो स्टूडेंट CUET के बेसिस पे Admission लेंगे उनके लिए भी कोई भी डेट्स नहीं करी गई है। अब ऐसा क्यों है वो चीज़ समझ लीजिए आप, क्योंकि भाई आप लोगों को यहाँ पे वेट करना पड़ेगा सीट एग्जॉस्ट होने का, सीट एग्जॉस्ट होने का वेट करना पड़ेगा। अब होता क्या है कि IP university फर्स्ट अपनी जो है प्रायोरिटी देता है, किसको देता है, अपने उन स्टूडेंट्स को देता है जो उनका एंट्रेंस एग्जाम देके Admission लेने आ रहे हैं। जो सीट वैकेंट आ जाएगी उसमें CUET के स्टूडेंट अप्लाई करेंगे, तो उसके लिए डेट कब मिलेगी, जब इनका Admission प्रोसेस ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा IPU CET को लेके। और मैनेजमेंट कोटा की जो Admission है वो भी बाद में बताए जाएंगे। मैनेजमेंट कोटा क्या होता है, हर एक कॉलेज के अंदर भाई कुछ सीट जो होते हैं टेन परसेंट सीट्स बोल सकते हैं कि आपकी मैनेजमेंट कोटा की होती है, जो कॉलेज अपने पर्सनल जो है दे सकता है स्टूडेंट्स को उनके मेरिट के बेसिस पे, और कह सकते हैं भाई अलग अलग तरीकों से अपना Admission दे सकता है, तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। मैं अभी फिलहाल आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा कि भाई अपने एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू ही अपना Admission सिक्योर करा लो। बहुत ज़्यादा आप लोगों का पैसा भी सेव हो जाता है, आप लोगों का टाइम भी सेव हो जाता है, और एक अच्छी सी फीलिंग आती है अंदर से कि भाई मैंने IP university का एंट्रेंस एग्जाम जो है क्रैक करा है। अब इसको क्रैक करने के लिए भाई आपको करना क्या है, Higher Education की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर से, जिसपे हमारे पास आज की डेट में IP university के सभी कोर्सेज की एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन लाइव क्लासेस के थ्रू कराई जा रही है। और हमारा ऑफलाइन बैच बनने जा रहा है बहुत ही जल्दी, पच्चीस मार्च से हम अपना जो है ऑफलाइन बैच स्टार्ट कर देंगे IP university का। अभी हम नहीं करेंगे क्योंकि बोर्ड्स का एग्जाम है। तो पच्चीस मार्च से आप लोगों को साउथ दिल्ली छतरपुर के अंदर आना है। छतरपुर मंदिर के पास में हमारा इंस्टीट्यूट लोकेटेड है। यहाँ पे आके हम हमारे साथ जुड़ सकते हैं और यहाँ पे हम आपको ऑफलाइन क्लासेस के थ्रू प्रिपरेशन कराते हैं। जो स्टूडेंट ऑनलाइन के थ्रू हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं वो अभी डाउनलोड करेंगे Higher Education की एप्लीकेशन। देखिए यहाँ पे बीसीए एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन का आप लोगों को जो है मिल रहा है, MCA के लिए मिल रहा है, साथ में आपको MBA के लिए भी है। IPU CET का फाउंडेशन बैच भी हमारे पास है, जिसके अंदर मोर देन थर्टी फाइव एंट्रेंस एग्जाम को कवर कर रहे हैं। बहुत ही यूजफुल कोर्स है। इसके अलावा बीएड के लिए भी ऑप्शन अवेलेबल है आपके पास। और जो स्टूडेंट जिस भी कोर्स के लिए अप्लाई कर रहा है, आपको करना क्या है, नीचे व्हाट्सएप नंबर मैंने आपको दिया है कमेंट सेक्शन के अंदर, वहां पर जाके आप अपनी क्वेरी रेज करिए। जिस भी एंट्रेंस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, हमारे काउंसलर्स आप लोगों को हेल्प करके आपके लिए कंप्लीट जो है बैच की इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर देंगे। इसके अलावा IP university रिलेटेड कोई भी Admission का डाउट है तो उसके लिए भी हम आपको प्रॉपर हेल्प करते हैं। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशन कंटेंट के साथ। Bye bye, take care, thank you so much.